Hey guys welcome back to my channel. तो आज की इस वीडियो में मैं आपको एक्सप्लेन करने वाली हूँ एक Marathi movie को जिसका नाम है फ़ोटो प्रेम। सो इस मूवी का टॉपिक मुझे काफ़ी यूनिक लगा तो मैंने सोचा मैं इसका एक्सप्लेनेशन आपके साथ शेयर करूँ। So without wasting time movie का एक्सप्लेनेशन स्टार्ट करते हैं। मूवी स्टार्ट होती है एक मैरिज के फ़ोटोशूट से, जहाँ पर अविनाश और मयूरी नाम के कपल की शादी हो रही है। मयूरी अविनाश के साथ अपने बहुत सारे पिक्स क्लिक करवा रही थी और वो अपनी मम्मी पापा को भी बुला रही थी। वो अपनी मम्मी को माई कह के बुलाती है और उसकी माई फ़ोटो खींचने के लिए आ नहीं रही थी। उन्हें कैमरे से अजीब सा डर था। वो कभी भी अपना फ़ोटो नहीं खिंचवाती थी। फिर भी मयूरी उन्हें ज़बरदस्ती स्टेज पर बुलाती है और फ़ोटो खींचने लगती है। एक दो फ़ोटो क्लिक करने पर माई वहाँ से चली जाती है। फिर मयूरी अपने पापा के साथ फ़ोटो क्लिक करवाती है। फिर सीन कुछ दिन बाद शिफ्ट हो जाता है, जहाँ पर माई अपने हस्बैंड का टिफ़िन बना रही थी। माई के हस्बैंड एक गवर्नमेंट ऑफ़िस में काम करते हैं और मयूरी की शादी के बाद अब वो दोनों ही इस घर में रहते हैं। उसके हस्बैंड टिफ़िन लेकर जाने लगते हैं तो वो माई से कहते हैं कि शाम को अक्का के घर जाना है तो वो रेडी रहे। माई भी उनको हाँ में सर हिलाती है। जब वो ऑफ़िस के लिए चले जाते हैं तो माई अपना एक पुराना मिक्सर लेकर उसे रिपेयर करवाने चली जाती है। वो शॉपकीपर माई से कहता है कि उसने कितनी बार ये मिक्सर रिपेयर करवाया है और अब उसे नया मिक्सर ले लेना चाहिए। लेकिन माई उसे कहती है कि ये मिक्सर उसकी मासी ने उसे गिफ्ट दिया था और वो इसे रिप्लेस नहीं करवाना चाहती, इसलिए वो इसे रिपेयर ही करे। तो वो शॉपकीपर मान जाता है और उसे तीन चार दिन बाद आने के लिए कहता है। शाम को जब माई और उसके हस्बैंड अक्का के घर जा रहे थे कि तभी बीच रास्ते में उसके हस्बैंड को कॉल आता है। कॉल पर उन्हें पता चलता है उनका जो कलीग है जोशी, उसकी वाइफ की डेथ हो चुकी है और वो लोग उनके घर चले जाते हैं। वहाँ पर जाकर माई उन औरतों में बैठ जाती है, जहाँ पर एक औरत उसे कहती है कि जोशी की वाइफ की हार्ट अटैक की वजह से सडनली डेथ हो गई। वो उसे कहती है कि पता नहीं कब कौन चला जाए। तब वहाँ पर माई देखती है कि घर वाले कुछ ढूंढ रहे हैं। एक्चुअली घर वाले जोशी की वाइफ की फ़ोटो ढूंढ रहे थे अगले दिन अखबार में देने के लिए, लेकिन उन्हें कोई फ़ोटो मिल ही नहीं रही थी। दूसरे दिन माई न्यूज़पेपर चेक करने लगती है और देखती है कि जोशी के वाइफ की फ़ोटो छपी है या नहीं, लेकिन बहुत ढूँढने पर उसे उनकी फ़ोटो कहीं नहीं मिलती। माई को ये क्यूरियोसिटी थी कि उनकी फ़ोटो घर वालों को मिली है या नहीं, तो वो अगले ही दिन अपने पति को बिना बताए जोशी के घर चली जाती है, जहाँ पर वो देखती है कि उसके वाइफ की बचपन की फ़ोटो को ही हार पहनाया था। फिर से माई को वही औरत मिलती है जो उसे पहली बार वहाँ पर मिली थी। वो उसे बताती है कि उसकी वाइफ की एक भी फ़ोटो नहीं थी, जिसकी वजह से उसकी बचपन की फ़ोटो को ही हार पहनाना पड़ा और इसीलिए अखबार में भी उसकी फ़ोटो नहीं आई। माई जब घर आती है तो वो बहुत ही टेंशन में थी।
वो अपने घर के एल्बम में उसका फ़ोटो ढूँढने लगती है कि अगर उसकी डेथ हो जाए तो कौन सा फ़ोटो फ्रेम में जाएगा। लेकिन मई को अपना एक भी अच्छा फ़ोटो नहीं मिलता। हर फ़ोटो में वो छुपती हुई या डरी हुई सी दिखाई दे रही थी उसे। वो देखती है कि बचपन का उसका एक फ़ोटो था, जो भी उसकी मम्मी ने ज़बरदस्ती निकलवाया था, क्योंकि माई के लिए रिश्ते आ रहे थे और उन्हें भेजने के लिए एक फ़ोटो चाहिए था। तब भी मई अपने घर में छुप गई थी, लेकिन उसकी माँ के डांटने पर वो बाहर आकर एक फ़ोटो उसने खिंचवाया था। वो एक ही फ़ोटो था मई के पास। मई अब रोज़ उठकर न्यूज़पेपर में जिन लोगों की डेथ हुई है उनके बारे में पढ़ती और उनके फ़ोटो किस तरह से छपे हैं वो देखती। मई अब अननोन लोगों के मैयत में भी जाने लगती है और वहाँ पर भी जाकर वो उनकी फ़ोटो देखती। वो देखती कि उनकी फ़ोटो कैसी है। वो जहाँ जहाँ जाती उसे कहीं ना कहीं किसी ना किसी की फ़ोटो दिखाई देती थी, क्योंकि हर किसी ने अपने घर में अपने बड़ों की या किसी की भी फ़ोटो लगा कर रखी थी। मैं ये समझ गई थी कि कोई भी इंसान जब चला जाता है तो उसके बाद उसकी फ़ोटो ही उस इंसान की याद दिलाती है। लेकिन मई को ये डर था कि उनकी तो फ़ोटो ही नहीं है अच्छी, तो उनके बाद उन्हें याद कैसे किया जाएगा। लेकिन मई को लगता है कि उनकी बेटी की शादी में ज़रूर उनकी अच्छी फ़ोटो आई होगी, इसलिए वो अपनी बेटी की शादी के एल्बम का वेट करने लगती है। जब एल्बम आता है तो वो देखती है कि उनकी एक भी फ़ोटो अच्छी नहीं थी, क्योंकि मई हर फ़ोटो में छुप छुप कर या डर डर कर भाग रही थी। अब मई को और ज़्यादा टेंशन हो जाता है। वो एक दिन स्टूडियो जाती है अपना फ़ोटो खिंचवाने के लिए, लेकिन वो वहाँ से डर कर फिर से घर भाग आती है। एक दिन मई की ननद उससे मिलने आती है अपने बेटे के साथ। उसके बेटे को बहुत ज़्यादा सेल्फी लेने की आदत थी और वो सब लोग मई पर हंस रहे थे कि उसे कैमरे से इतना डर क्यों लगता है। मई के हस्बैंड उन्हें बताते हैं कि मई तो पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो भी नहीं निकलवाती। उन्हें अक्सर ग्रुप फ़ोटो में से मई की फ़ोटो को क्रॉप करके उसके फ़ोटोज़ निकालने पड़ते हैं। मई अपनी ननद से पूछती है कि क्या उनके पास ऐसा कोई फ़ोटो है जो वो चाहती है कि उनके जाने के बाद वही फ़ोटो सब तरफ़ लगाया जाए। वो इस पर हंसती है और कहती है कि उन्होंने कभी इस बारे में सोचा ही नहीं। उन्हें तो ये भी याद नहीं कि लास्ट फ़ोटो उन्होंने कब खिंचवाई थी। मई को एक दिन घर की सफ़ाई करते वक्त उसके हस्बैंड का कैमरा मिलता है तो वो सोचती है कि वो बाहर जाकर तो फ़ोटो नहीं खिंचवा सकती, लेकिन घर के अंदर तो वो खींच सकती है। तो मई फ़ोटो खींचने के लिए अपने पड़ोस की एक बच्ची को बुलाती है। वो उसकी फ़ोटो तो खींचती है, लेकिन मई ने कभी भी फ़ोटो नहीं खिंचवाई थी, इसलिए उसे एक्सप्रेशंस देना नहीं आ रहा था।
इसलिए उसे एक भी फ़ोटो पसंद नहीं आती। तो माई कहती है कि वो और थोड़े दिन एक्सप्रेशंस देने की प्रैक्टिस करेगी और फिर फ़ोटो खींचेगी। माई की काम वाली जब देखती है कि माई इतने फ़ोटो खींच रही है तो उसे समझ में नहीं आता। तो माई उन्हें बताती है कि जब वो छोटी थी उसने अपने दादाजी को कभी नहीं देखा था, लेकिन उसकी दादी हमेशा उनके फ़ोटो को देखकर उनके किस्से सुनाया करती थी। इसलिए माई चाहती है कि अगर वो जल्दी चली गई तो उसकी बेटी भी अपने बच्चों को उसकी फ़ोटो को देखकर अपनी कहानी सुनाए, इसलिए वो एक अच्छा फ़ोटो निकलवाना चाहती है। माई अब नया मिक्सर भी परचेस कर लेती है, यानी कि वो अब अपनी पुरानी सोच चेंज करना चाहती थी। एक दिन माई की ननंद का कॉल आता है और जब वो और उसके हस्बैंड वहाँ जाते हैं तो उन्हें पता चलता है कि उनके ननंद के बेटे की मौत हो चुकी है। माई इस बात से बहुत ही शौक थी और सब लोग रोने लगते हैं। माई देखती है कि उसकी बहुत अच्छी अच्छी फ़ोटोज़ थी। वो एक दिन अपनी ननंद से मिलने जाती है तो वो उसे कहती है कि उसकी फ़ोटोज़ देखकर उन्हें ऐसा लगता है कि उनका बेटा अभी भी ज़िंदा है। माई की ननंद माई से कहती है कि उसने सच कहा था कि इंसान के जाने के बाद उसकी एक फ़ोटो ही होती है जो उसकी याद दिलाती है। अक्का माई से कहती है कि अगर उनकी डेथ हो गई तो वो मयूरी की शादी में जो उनकी पिक थी उसी पिक की फ्रेम बनाए। माई भी उन्हें हाँ करती है और माई अब एक फ़ोटो खिंचवाना ही चाहती थी। तो माई की काम वाली उन्हें बताती है कि एक बहुत अच्छा स्टूडियो है जहाँ पर वो जाकर अपने बहुत अच्छे अच्छे फ़ोटोज़ खिंचवा सकती है। माई भी उस बात के लिए मान जाती है। जब वो उस स्टूडियो में जाती है तो उसे पता चलता है कि उसे पच्चीस हज़ार रुपये की दस फ़ोटोज़ मिलेगी। एक्चुअली ये पोर्टफोलियो बनाने वाला स्टूडियो था। माई भी किसी तरह पैसे मैनेज करती है और उस स्टूडियो में चली जाती है। उस स्टूडियो में भी माई फ़ोटो खिंचवाते वक्त कंफर्टेबल नहीं थी। वो फोटोग्राफर उसे रिलैक्स रहने के लिए कहता है, लेकिन वो अच्छे से पोज ही नहीं दे पा रही थी। तभी वहाँ पर माई की काम वाली आती है और वो माई से कहती है कि इसी फ़ोटो को देखकर उनकी बेटी उनके पोतों को उनकी कहानी सुनाएगी, इसलिए उन्हें बेस्ट पोज देनी होगी। जैसे ही माई ये बात सुनती है, वो अपनी आंखें बंद करती है और एक कॉन्फिडेंस के साथ पोज देने लगती है। वो बहुत अच्छी स्माइल के साथ पोज देती है और अपने बहुत अच्छे अच्छे फ़ोटोज़ खींचने लगती है। तभी हम देखते हैं कि कहानी कुछ साल आगे बढ़ चुकी है और मयूरी का एक छोटा सा बेटा है, जहाँ पर माई की एक फ़ोटो लगी हुई है जिस पर हार चढ़ा हुआ है, यानी माई की अब मौत हो चुकी है और उनके पति उनके फ़ोटो के सामने ही बैठे हैं। वो अपनी बेटी से कहते हैं कि वो इस फ़ोटो को जितना भी देखे उन्हें कुछ अलग ही फील होता है। तभी मयूरी भी उन्हें कहती है कि वो भी जब भी माई की फ़ोटो देखती है उसे ऐसा लगता है कि वो किसी और औरत को ही देख रही है और यहीं पर मूवी एंड हो जाती है। अगर आप बात करें कि मयूरी ऐसा क्यों कह रही है, तो मयूरी ने कभी भी अपनी मॉम को इस तरह से हंसते हुए नहीं देखा था।
वो हमेशा डरी डरी सी एंड टेंस रहती थी, लेकिन उनका फ़ोटो बहुत ही अलग था, इसलिए सब लोगों को वो कोई और ही लगती थी। और इसी तरह से ये मूवी एंड हो जाती है। अगर आपको इस मूवी का एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। Thanks for watching the video.